Hey guys, good morning, welcome channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। तो गाइस अभी सुबह के बज रहे हैं आठ, मान लीजिए सात बज के पचपन मिनट हो चुके हैं और तारीख है दो नवंबर। जी हाँ, नवंबर भी स्टार्ट हो चुका है, आज दो नवंबर है और अभी मैं हूँ भोपरा गाजियाबाद में और मैं जा रहा हूँ अभी उत्तराखंड की तरफ, हल्द्वानी की तरफ। गाड़ी खाली है, देखते हैं कोई सवारी मिलती है या नहीं मिलती है। अभी अर्जेंट में जाने का, ये सिर्फ अर्जेंट में ही है, जल्दबाजी में जाने का है। तो इसका रीज़न ये है कि मेरे को आधे रास्ते से गाड़ी करनी है चेंज। उधर से गाड़ी आ रही है अर्टिगा गाड़ी सवारी लेकर के, तो अर्टिगा लेकर के आधे रास्ते से मैं आ जाऊंगा दिल्ली के लिए और ये गाड़ी चली जाएगी वापस हल्द्वानी की ओर। तो अभी देखते हैं मोहन नगर में पहुंचते हैं फटाफट, मोहन नगर में देखते हैं, दो तीन मिनट रुकते हैं, अगर वहां से कोई चलती सवारी मिल जाती है तो मैं निकल सवारी लेकर के मैं निकल जाऊंगा फिर हल्द्वानी के लिए, और अदरवाइज नहीं भी मिली सवारी तो फिर भी मेरे को जाना तो है ही खाली गाड़ी लेकर के। और यही है कि खाली गाड़ी ले आकर के ना नुकसान बहुत हो जाता है। <clears throat> अब जैसे बात करूं मैं परसों की, तो परसों भी यही हुआ। शाम को जब मैं घर पहुंचा साढ़े सात आठ बजे शाम के, मतलब रात ही हो गई थी, आठ बजे करीब जब मैं घर पहुंचा तब भी मेरे साथ यही प्रॉब्लम हुई थी कि यही प्रॉब्लम हुई थी कि मैं वहाँ से जो है सवारी नहीं मिली और गाड़ी खाली करके मेरे को वापस घर आना पड़ा। तो वो भी नुकसान हुआ, टोल का नुकसान हुआ। उसके बाद फिर अपना टोल भरा, उसके बाद फिर सी एन जी हो गई, एक बार सी एन जी फिलअप करवाई थी, ठीक है, पहले की सी एन जी बची हुई थी। अब उसके बाद फिर आप ये लगा लीजिए, फिर उसके बाद नुकसान क्या हो गया कि आ, अभी जा रहे हैं, अभी फिर सी एन जी मैंने फिलअप करवा ली है पीछे, तो इसलिए मैंने ब्लॉक स्टार्ट किया। मैंने कहा पहले सी एन जी वगैरह फिलअप करवा लेते हैं, उसके बाद फिर आगे को निकलते हैं। तो सी एन जी वगैरह फिलअप करवा ली है, तो अभी निकल रहा हूँ। अब क्या कर रहा है समझ में नहीं आ रहा क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, तो फटाफट निकलते हैं यहाँ से हल्द्वानी के लिए। और I hope कि आप लोगों ने आप लोगों की दिवाली, आपकी फैमिली की दिवाली बहुत अच्छी गई होगी, क्योंकि दिवाली जो है मैं जो है बम पटाखे फोड़े जाते हैं, कई लोगों के नुकसान भी हो जाता है, बहुत लोगों के बम पटाखे जलाते हैं तो घरों में भी घुस जाते हैं, ठीक है। तो I hope कि सब लोग सुरक्षित होंगे, सबकी अच्छी सी दिवाली बनी होगी, ठीक है। तो आप लोग ब्लॉग में बने रहें, ब्लॉग को लाइक कमेंट शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें अपने दोस्तों, अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ। और जितने भी हमारे नए यूजर हमारे इस ब्लॉग को, वीडियोस को देख रहे हैं, हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं, तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऑल बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और बहुत जल्द आपको क्या नाम है फिर से, अभी तो पिक एंड ड्रॉप का चल रहा है, बहुत जल्द आपको क्या नाम है कुछ ही दिनों में फिर ट्रैवलिंग ब्लॉग आपको देखने को मिलेंगे। फिर से हम निकलेंगे ट्रैवलिंग के लिए, और ट्रैवलिंग के लिए कहाँ जाएंगे, क्या हम उत्तराखंड ही कवर करेंगे या फिर हम किसी आउट स्टेट स्टेशन में जाएंगे, वो सारा कुछ आपको पता चल जाएगा। तब तक आप बने रहें। मिलता हूँ आपसे मैं थोड़ी देर बाद, ठीक है गाइस। तब तक आप ब्लॉग को लाइक कमेंट शेयर करें, इसके बिल्कुल ना करें, एंड तक जरूर देखें। और डिस्क्रिप्शन पे कॉन्टैक्ट नंबर देखें, वहाँ पे जाके आप कॉन्टैक्ट कीजिए, हमसे संपर्क करिए टैक्सी की रिक्वायरमेंट के लिए। कहीं भी जाना हो आपको, दिल्ली एन सी आर से कहीं भी जाना है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। और मेरा फेसबुक और इंस्टाग्राम का भी लिंक दे रखा है, वहाँ पे भी जाके आप विजिट करिए, क्योंकि कभी कभी हमारी जो वीडियोस होती हैं वो पहले फेसबुक में या इंस्टाग्राम में आ जाती हैं, उसके बाद यूट्यूब में आती हैं। तो डेली शाम को चार बजे हमारी वीडियोस पब्लिश हो जाती है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं फटाफट। तो गाइज यहाँ पे हुआ है एक्सीडेंट, ट्रक पलटा हुआ है और इसलिए यहाँ से रास्ता जो था डाइवर्ट कर दिया था। आप मेरे राइट साइड पे देख सकते हैं ये मेन रास्ता है, तो यहाँ पे गाड़ी पूरी पलटी हुई है। अरे बाप रे, इसकी बॉडी ऊपर की तो पूरी उखड़ गई है। दो गाड़ियों का एक्सीडेंट है, एक का है समझ नहीं आ रहा। अब बस देख रहे हैं आप, ये चेक करें, ये सिलेंडर वाली गाड़ी पूरी पलटी हुई है, पूरी टूट गई है भाई साहब, ये चेक करें। तो गाइस अभी मैंने आपको पीछे एक्सीडेंट दिखाया था, दूसरा एक्सीडेंट ये देखिए कितना तगड़ा एक्सीडेंट है। ये देखिए पूरी गाड़ी जो है उधर से चढ़ के इधर आ गई है। और तो अगर आप लोग भी रोड पे ड्राइव कर रहे हैं, हाईवे पे ड्राइव कर रहे हैं अपनी पर्सनल कार से, या फिर कैब लेकर के आप ट्रिप पे जा रहे हैं या अपने घर जा रहे हैं हाईवे से, तो raod safety का ध्यान रखें। अगर फॉग लगा हुआ है, धुंध हो रही है, तो गाड़ी को आराम से चलाएं, चारों इंडिकेटर ऑन करके चलें, ओवरटेक करते वक्त ध्यान रखें पीछे कोई गाड़ी तो नहीं आ रही है, ओवर स्पीड का ध्यान रखें। और सेफली गाड़ी चलाएं। और सबसे अहम, सबसे ज़रूरी बात जो है वो ये है कि बहुत से कस्टमर्स होते हैं जो ड्राइवर्स, टैक्सी ड्राइवर्स को बोलते हैं गाड़ी तेज़ चलाओ, गाड़ी की स्पीड कम है, थोड़ा सा तेज़ चलाओ, मैं लेट हो रहा हूँ। तो इसके लिए सॉरी, आप लोग प्लीज़ जल्दबाजी ना करें, ड्राइवर को फोर्स ना करें कि भैया गाड़ी तेज़ चलाओ, गाड़ी की स्पीड कम है, दूसरी गाड़ी तो तेज़ चल रही है। ड्राइवर को अपने हिसाब से चलाने दीजिए, क्योंकि ड्राइवर जो है, जो प्रोफेशनल ड्राइवर होता है वो अपने हिसाब से गाड़ी चलाता है। हाँ, अगर कोई नया ड्राइवर है, अगर वो आपको लगता है कि यार हाईवे पे हम चल रहे हैं और वो पचास साठ की स्पीड में चल रहा है, तब आप उसे कह सकते हैं कि भैया क्या कर रहे हो, थोड़ा सा स्पीड कुछ नहीं तो सत्तर अस्सी की स्पीड में तो चलो, खाली रोड है, फोग नहीं लगा हुआ है, तो फिर आप ड्राइवर को कह सकते हैं। और अगर ड्राइवर सत्तर अस्सी की स्पीड चल रहा है या पचास साठ की स्पीड चल रहा है, फोग लगा हुआ है, तो आप उसे कह सकते हैं कि भैया फोग लगा हुआ है, आप इतनी स्पीड में क्यों चल रहे हैं, थोड़ा स्पीड कम करिए, ठीक है। तो उस हिसाब से आप ड्राइवर को कह सकते हैं, लेकिन बिना वजह किसी से उसके लिए फोर्स ना करें ड्राइवर को। और आप लोग भी अगर ड्राइव करें तो सेफली ड्राइव करें, क्योंकि raod safety रूल्स जो है फॉलो कीजिए, है ना। क्योंकि आपने दिखाई दिया ना आपको कितने एक्सीडेंट हुए हैं, तो कई ऐसे होते हैं, जैसे पीछे सिलेंडर वाला एक्सीडेंट हुआ था, सिलेंडर का पूरा ट्रक ही पलट गया था, क्योंकि दूसरी गाड़ी के टायर टायर का ट्रक पर ब्लास्ट हुआ, उसकी वजह से उसका भी डिसबैलेंस बिगड़ा और वो भी पूरा का पूरा बॉडी उसका क्या नाम अलग हो गया, लगा लीजिए, ठीक है ना। कितने सिलेंडर नीचे गिरे, सपोज ऊपर वाले की मेहरबानी, सपोज करो अगर कोई गाड़ी पीछे से स्पीड में आ रही होती तो कितना बड़ा हादसा हो सकता था, सिलेंडर ब्लास्ट भी हो सकता था, बहुत तगड़ा एक्सीडेंट हो सकता था या हादसा हो सकता था, है ना। तो आप लोग प्लीज़ ध्यान रखें ओवर स्पीड का और अपनी लाइन में चलें, ओवरटेक करते हुए ध्यान रखें। अभी टाइम हो रहा है साढ़े ग्यारह, ग्यारह बज के चौंतीस मिनट हो चुके हैं और मैंने मुरादाबाद क्रॉस करने के बाद टांडा भी क्रॉस कर दिया है, सी एन जी फिलअप करवा ली है और दूसरी बार सी एन जी फिलअप की है अभी घर से निकलने के बाद। अभी कुछ ही देर में अर्टिगा सामने से आने वाली है, तो फिर यहाँ पे मैं करूँगा अर्टिगा चेंज, मतलब डिजायर और अर्टिगा चेंज होंगी, यहाँ पे ड्राइवर चेंज आएंगे। अर्टिगा को लेके मैं दिल्ली जाऊँगा और डिजायर को कुंदन लेकर के हल्द्वानी जाएंगे, है ना। तो कुछ ही देर में आ जाएगी गाड़ी, तो आपको दिखाऊंगा। कुंदन से अभी पाँच छः मिनट पहले बात हुई थी और सी एन जी फिलअप करवा रहा था मैं, तो वो कह रहे थे कि सत्रह अठारह किलोमीटर अभी टांडा दिखा रहा है एज पर साइन बोर्ड, है ना। तो देखते हैं कहाँ पे मिलते हो।
अभी मैं पहुंचा हूँ बादली, टांडा बादली के नाम से है I think ये जगह। और यहाँ देख रहे हो कितनी बाइकें हैं, तो बाइक वालों से थोड़ा सा ना बच के चलना पड़ता है, कोई भी कहीं से एकदम से अंदर गाड़ी के पास आ जाता है, है ना। तो यहाँ से बाजपुर दिखा रहा है उनतीस किलोमीटर, नैनीताल नब्बे किलोमीटर, और नैनीताल से ही गाड़ी आ रही है। तो सामने अपनी गाड़ी आ रही है और गाड़ी यहाँ पे करते हैं चेंज। ये रही अपनी गाड़ी, गाड़ी को करते हैं चेंज। यहाँ पे फटाफट फटाफट चेंज करते हैं और फिर निकलते हैं। गाड़ी इसको करते हैं चेंज और निकलते हैं। ये रही गाड़ी अर्टिगा और निकलते हैं फटाफट।
तो गाइस अभी टाइम हो रहा है चार बज चुके हैं शाम के, और मैं पहुंच गया था पौने चार बजे करीब, पंद्रह मिनट यहाँ पे हो गए हैं। अर्टिगा हमने चेंज कर लिया, अर्टिगा लेके मैं आ गया था। तो अभी फ़िलहाल यहाँ से निकल रहा हूँ बाहर, और मेरे ख्याल से बारह बजे के करीब हमने गाड़ी चेंज करी थी बाजपुर और टांडा के बीच में। उसके बाद फिर अभी जो माता जी थी जो यहाँ पे आश्रम में है रहते हैं, वो माता जी को लेके आया था। उनकी एज है I think ninety plus, तो उनको लेके आए थे। तो उनको यहाँ पे ड्रॉप मैंने कर दिया। ये आश्रम है, बहुत बड़ा आश्रम है, बहुत बड़ा। आपको जहाँ तक नजर आए ना, मैं दिखा रहा नहीं रहा हूँ क्योंकि अच्छा नहीं लगता कि मतलब किसी की प्रॉपर्टी दिखाएं। तो इसका नाम जो है निवेदिता रामाकृष्ण शारदा मिशन करके ऐसी नाम है। तो अभी यहाँ से फटाफट हम निकल रहे हैं बाहर के लिए, और ये हौज़ खास पुलिस स्टेशन के बगल में ही है। तो यहाँ से फटाफट निकलते हैं और फिर देखते हैं आगे का क्या प्रोग्राम रहता है। तो अभी फ़िलहाल चलते हैं रूम पे। और ये होटल का, सॉरी इसका नाम जो है नवी निवेदिता विद्या ऐसे कुछ नाम है आश्रम का। तो यहाँ से हम निकल रहे हैं सीधे रूम के लिए।